हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, UPUMS Saifai Etawah की तरफ से अभी अभी जो है ग्रुप बी और ग्रुप सी की जो है नई भर्ती आ चुकी है। दोस्तों, 208 पदों पर 21 Various Position पर वैकेंसी आ चुकी है। इसमें जो है बहुत सारे पोजीशन है, जिसमें जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी है, एमएलटी की वैकेंसी है, ओटी असिस्टेंट की वैकेंसी, ओटी टेक्नीशियन की वैकेंसी है। इसके अलावा पैरामेडिकल एंड ग्रुप बी और ग्रुप सी की जो है 21 अलग अलग पोजीशन पर परमानेंट भर्ती निकाली गई है। सरकारी नौकरी है और पूरे भारत से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों इसका जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। मैं आपको बता दूं, देखिए UPUMS की तरफ से जो है UPUMS Saifai Etawah की तरफ से नर्सिंग ऑफिसर की जो परमानेंट भर्ती निकाली गई है, इसकी दोस्तों मैंने वीडियो बना रखी है। 5 दिसंबर को जो है सभी को ज्वाइनिंग मिलने वाली है जो यहाँ पे सिलेक्टेड है नर्सिंग ऑफिसर पोजीशन के लिए। अब इसके बाद दोस्तों एक और बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, ग्रुप बी और ग्रुप सी के Various Position पर UPUMS ने एक और भर्ती यहाँ पे निकाल दी है। इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है, परमानेंट सरकारी भर्ती है। तो आज हम आपको इस वीडियो में दोस्तों इस शॉर्ट नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी देंगे। सबसे सबसे पहले बताएंगे योग्यता के बारे में, फिर दोस्तों सैलरी के बारे में जानकारी देंगे, आवेदन फीस के बारे में जानकारी देंगे और कब से आपकी ऑनलाइन शुरू होगी इसकी भी जानकारी देने वाले हैं, कैसे शॉर्ट नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है इसकी भी जानकारी देने वाले हैं। बाकी दोस्तों अभी ऑनलाइन शुरू, अभी देखिए अभी आपकी ऑनलाइन शुरू नहीं हुआ है, बस आप लोगों का शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बहुत ही जल्द आप लोगों की जो है लिंक यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगी। जैसे लिंक एक्टिवेट होगा ऑनलाइन शुरू हो जाएगी। ऑनलाइन कब शुरू होगा तो दिसंबर में ही दोस्तों ऑनलाइन शुरू होगा। बाकी आपकी जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुकी है। तो चलिए आपको लेके चलते हैं UPUMS के ऑफिशियली वेबसाइट पर। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो U P U M S dot A C dot in official website open हो चुका है। Uttar Pradesh university of medical sciences Saifai Etawah Uttar Pradesh official website है और यह दोस्तों नोटिस बोर्ड का पेज है और इस नोटिस बोर्ड का जो पेज है इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस पेज पर आइए। यहाँ पे देखिए अपॉइंटेड नर्सिंग ऑफिसर लिस्ट मैंने आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी है, देख लेना। बाकी यहाँ पे देखिए फुल नोटिफिकेशन पब्लिश की गई है जिसका नोटिफिकेशन नंबर है 34 और यहाँ पे देखिए 2 दिसंबर 2023 को जो है पब्लिश किया गया है इस वेबसाइट पर। इस पर क्लिक करके आप लोग शॉर्ट नोटिफिकेशन जो है ओपन कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे देखिए शॉर्ट नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा नोटिफिकेशन नंबर थर्टी फोर और computer based examination through online medium 2023 से 2024। तो दोस्तों सीआरटी एग्जाम होगा, यानी कि ऑनलाइन एग्जाम होगा और इसी बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। इसमें बताया गया है कि ग्रुप बी और ग्रुप सी के जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के थ्रू आप लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। बाकी इंपॉर्टेंट डेट की जानकारी नहीं है, कब ऑनलाइन शुरू होगा इसकी भी जानकारी नहीं है। जैसे ही इंपॉर्टेंट डेट आएगी और ऑनलाइन शुरू होगा मैं अलग से इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। बाकी एज क्राइटेरिया यहाँ पे दोस्तों मिनिमम एज क्राइटेरिया 18 ईयर्स रखी गई है और मैक्सिमम एज क्राइटेरिया 40 ईयर्स रखी गई है। बाकी इसमें ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी एज क्राइटेरिया में और एस सी एस टी वालों को दोस्तों पाँच वर्ष की एज क्राइटेरिया में छूट जो है मिलने वाली है। बहुत सारे पोजीशन है जिसमें सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की वैकेंसी लेवल फोर के अंदर का सैलरी मिलेगी। इसमें नाइनटीन वैकेंसी है और एज क्राइटेरिया 18 टू 40 ईयर्स रखी गई है। और इसमें आप लोग क्वालिफिकेशन देख लेना, जो जो इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन है उसी की जानकारी देंगे। बाकी रिसेप्शनिस्ट की यहाँ पे वैकेंसीज है और number third position medical social service officer grade second की वैकेंसी लेवल सिक्स के अंतर्गत सैलरी मिलेगी, बारह वैकेंसी है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे देख लेना, एज क्राइटेरिया बिल्कुल सेम है। इसमें सोशल वर्क में अगर आपने मास्टर्स कर रखा है तो आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए तभी आप लोग फॉर्म भर पाएंगे। डाइटिशियन की यहाँ पे फोर वैकेंसी है, एज क्राइटेरिया बिल्कुल सेम है, लेवल सेवन के अंदर का सैलरी मिलेगी। इसमें अगर आपने फूड एंड न्यूट्रिशन में जो है एमएससी कर रखा है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो, पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। और स्टेनोग्राफर की दोस्तों बीस वैकेंसी है, इसमें जो ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन वाले हैं और जिनके टाइपिंग जो आता है वे लोग फॉर्म भर सकते हैं। टाइपिंग यहाँ पे मांगा गया है, याद रखिएगा स्टेनोग्राफर में। और इसमें ट्वेंटी वैकेंसी है, बाकी इसमें जो ग्रेजुएशन वाले वही अप्लाई कर पाएंगे, बारहवीं पास वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे। लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड की वैकेंसी, इसमें भी दोस्तों जो बैचलर डिग्री ले रखे हैं लाइब्रेरी साइंस में वे लोग फॉर्म भर सकते हैं। आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, चार वैकेंसी भर सकते हैं। जूनियर इंजीनियर की यहाँ पे वैकेंसी है और जूनियर इंजीनियर की यहाँ पे पाँच वैकेंसी है, लेवल सिक्स के अंदर का सैलरी मिलेगी। इसमें देखिए इलेक्ट्रिकल के लिए एक वैकेंसी एससी कैटेगरी में, एसी इंजीनियरिंग में वन वैकेंसी यूआर कैटेगरी में और टेलीकम्युनिकेशन सीसीटीवी कैमरा इंजीनियरिंग में दोस्तों एक वैकेंसी ओबीसी के लिए, मैकेनिकल में दोस्तों एक वैकेंसी और सिविल इंजीनियरिंग में एक वैकेंसी एससी के लिए। और इसमें अगर आपने जो है पॉलीटेक्निक कर रखे हो या थ्री इयर्स डिप्लोमा इंजीनियरिंग कर रखा है और एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे आपके पास होना चाहिए तभी आप लोग फॉर्म भर पाओगे। असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर की तीन वैकेंसी है और इसमें हाइट भी मांगा गया है, देख लेना। सैनिटेशन इंस्पेक्टर की यहाँ पे वैकेंसी है, इसमें दसवीं पास कर रखे हैं और आपने जो है सैनिटरी इंस्पेक्टर में जो है कोई सर्टिफिकेट कोर्स कर रखा है और चार साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। छः वैकेंसियाँ हैं। जूनियर मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर की चार वैकेंसी है, इसमें बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं।
टेक्निकल ऑफिसर बायोमेड की यहाँ पे चार वैकेंसी है। इसमें अगर आपने डिप्लोमा के बाद पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो फॉर्म भर सकते हो। इसके अलावा अगर आपने बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन कर रखा है तो बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपने बायोमेडिकल में डिप्लोमा कर रखा है तो आप लोग आप लोगों के पास पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए जिनके पास डिप्लोमा है। बाकी टेक्नीशियन कैडर में जो है सेवेंटी एट वैकेंसी है। इसमें मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की वैकेंसी है। इसमें B M L T form को अप्लाई कर सकते हैं, दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। थर्टी वैकेंसी है, एज क्राइटेरिया बिल्कुल सेम है, लेवल सिक्स के अंतर्गत सैलरी मिलेगी। बाकी टेक्नीशियन ओटी की यहाँ पे पंद्रह वैकेंसी है। इसमें अगर आपने ओटी में बीएससी कर रखा है या डिप्लोमा कर रखा है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। डिप्लोमा के पास दो साल का अनुभव चाहिए और जो बीएससी कर रखे हैं उनके पास एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, वे लोग बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर पाएंगे। पंद्रह वैकेंसी। टेक्नीशियन रेडियोलॉजी की यहाँ पे तेईस वैकेंसियाँ हैं। इसमें बीएससी डिप्लोमा दोनों अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा के पास दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। बाकी जो बीएससी कर रखे हैं वे लोग बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी टेक्नीशियन रेडियोथेरेपी की यहाँ पे वैकेंसी, इसमें भी बीएससी डिप्लोमा प्लस दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। टेक्नीशियन कैडर में जो है थर्टी वैकेंसी, इसमें टेक्नीशियन सी एस एस डी की जो है चार वैकेंसियाँ हैं। इसमें बारहवीं पास कर रखे हो और दो साल का डिप्लोमा है, एक साल का एक्सपीरियंस अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा सी एस एस डी में जो बी एस सी कर रखे हैं बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। ओ टी असिस्टेंट की वैकेंसी है, इसमें जो है बारहवीं पास प्लस दो साल का डिप्लोमा है या फिर आपने ओ टी में बी एस सी कर रखा है तो फॉर्म भर सकते हो। और टेक्निकल असिस्टेंट कार्डियोलॉजी में जो है पाँच वैकेंसी है, इसमें बीएससी बारहवीं पास डिप्लोमा अप्लाई कर पाएंगे। क्वालिफिकेशन देख लेना। तो डायलिसिस टेक्नीशियन की वैकेंसी है और न्यूरोफिजियोलॉजी टेक्नीशियन की यहाँ पे वैकेंसीज है। आप लोग देखिए चार वैकेंसी और दो वैकेंसी करके है। तो ये आप लोग देखिए ट्वेंटी वन Various Position पर जो है परमानेंट भर्ती निकाली गई है। इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं तो यूआर कैटेगरी के लिए जो है दो हज़ार तीन सौ साठ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी और ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों को जो है दो हज़ार तीन सौ साठ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी और एस सी एस टी वालों को जो है चौदह सौ सोलह रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाली है। बाकी जैसे ऑनलाइन शुरू होगी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में हम आपको जानकारी दे देंगे। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा दोस्तों। इसका एग्जाम होगा और एग्जाम के बेस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। धन्यवाद।